वो ही वीडियो देखो जो आए बिना ब्रेक के बिना ब्रेक वाला वीडियो बूले सकते हाड़ अभी डाउनलोड करें ताक आप देख बिना ब्रेक 6 दिसंबर 1992 कारसेवकों ने भारी संख्या में अयोध्या पहुँचकर मस्जित का धाचा धाहा दिया लेकिन ये पहली बार नहीं था इससे पहले भी एक बार बाबरी मस्जित को तोड़ा गया था इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे लेकिन पहले 6 दिसंबर 1992 का वो मंजर आपको दिखाते हैं सुबा की पहली किरण से पहले ही कारसेवकों का हुजूम विवादित स्थल के आज़ पास जमा होना शुरू हो चुका था विवादित स्थल की सुरक्षा के लिए तैनात जवानों की संख्या कम पढ़ने लगी सुबा के दस बच्ते बच्ते कारसेवकों और प्रशासन के बीच धक्का मुक्की होने लगी माहौल में उग्रता बढ़ने लगी थी बीच बीच में अशोक सिंगल लोगों को समझाते हुए नजरा रहे थे लेकिन भीड़ पर तो जैसे जुनून सवार था ग्यारा बच्ते बच्ते लाल कृष्णाडवानी, मुरली मनोहर जोशी, अशोक सिंगल, शेशादरी, के सुदर्शन, विने कटियार, उमा भारती और महंत अवय दिनात के साथ कई नेता विवादित स्थल के पास पहुँच गये लाल कृष्णाडवानी ने अपनी किताब मेरा देश मेरा जीवन में लिखा है, कि उन्होंने और दूसरे नेताओंने कार सेवकों को रोकनी की बहुत कोशिश की, लाउड स्पीकर का भी सहरा लिया, लेकिन कार सेवक कुछ सुनने और समझने को तयार ही नहीं थे, पौने नेयर की किताब Beyond the Lines के मताबिक जब आयोध्या में उन्मात चरम पर था, प्रधान मंत्री नरसिमाराओ पूजा घर में चले गए थे नरसिमाराओ को जो हुआ उसका आगाज 5 दिसमबर और 4 दिसमबर को हम लोगों को दिख गया थे सिमाराओ कल्यार सिंग को बर्खास करना चाहते थे, लेकिन उससे पहले कल्यार सिंग ने मुख्यमंत्री पत से स्तीफा दे दिया, उत्तरप्रदेश में राश्रोपती शासन लगा दिया गया, पूरा देश सामप्रदाइक्ता की आग में जुलस उठा मुंबई, सूर, एहमदाबाद, कानपूर, दिली, अयोध्या समेत, उत्तरप्रदेश के कई बड़े शहर हिंसा की चपेट में आए, एक रिपोर्ट के मताबिक इन दंगों में लगभग 2,000 लोग मारे गये, सबसे बड़े दंगे मुंबई में हुए, अकेले मुंबई में में ही लगभग 900 लोग मारे गये, ये तो 6 दिसंबर 1992 की कहानी थी, नकिनी से पहले साल 1934 में विवादित शेत्र को लेकर हिंसा भड़की, इस जोरान पहली बार विवादित हिस्सा तोड़ा गया, ततकालीन बिटिश तरकार ने तब इसकी मरमत कराई, इसके बाद 23 ने यहां नमाज पढ़ना बंद कर दिया और वो कोड चले गया, साल 1950 में फैजाबाद की अदालत से बोपाल सिंग विशारत ने राम लला की पूजा आरचना के लिए विशेश अनुमती मांगी थी, इसके बाद दिसंबर 1969 में निर्मोहिया खाड़े ने विवादित स्थल को उसे हस्तांतरित करने और दिसंबर 1961 में उत्तरप्रदेश सुनिवक कोड ने बावनी मस्जित के मालिकाना हक के लिए मुकदमा दायर कर दिया, इस तरह आजाद भारत में राम मंदिर का मुद्दा एक बार फिर बड़ा मुद्दा बनना शुरू हो गया